नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel में स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो घंटी का बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे मेरे चैनल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट आपको प्राप्त होती रहे। और video को लाइक नहीं किया है तो video को लाइक कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके अपने विचार जरूर दें कि आपको video कैसी लगी। इस video में मैं आपको उन प्रश्नों के बारे में बताऊंगा जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं, तो आप इन प्रश्नों को एक बार अच्छे से याद कर लीजिए, रट लीजिए, ताकि आप परीक्षाओं में पूरे में से पूरे मार्क्स प्राप्त कर सकें। और video को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। तो चलिए प्रश्न पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अंगुली नुमा झीलों के लिए प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन है भारत, दूसरा ऑप्शन है फ्रांस, तीसरा ऑप्शन है यूएसए, चौथा ऑप्शन है जापान। इसका तीसरा ऑप्शन यूएसए सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व का सर्वाधिक लवणीय झील है। पहला ऑप्शन है वोन झील, दूसरा ऑप्शन है मृत झील, तीसरा ऑप्शन है सुपीरियर झील, चौथा ऑप्शन है बेकाल झील। इसका पहला ऑप्शन वोन झील सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील है। पहला ऑप्शन है वोन झील, दूसरा ऑप्शन है टिटिकाका झील, तीसरा ऑप्शन है मृत झील, चौथा ऑप्शन है विक्टोरिया झील। इसका दूसरा ऑप्शन टिटिकाका झील सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है। पहला ऑप्शन है कैस्पियन सागर, दूसरा ऑप्शन है वोन झील, तीसरा ऑप्शन है मिशिगन झील, चौथा ऑप्शन है बेकाल झील। इसका पहला ऑप्शन कैस्पियन सागर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अरल सागर झील किस देश में स्थित है? पहला ऑप्शन है चीन, दूसरा ऑप्शन है रूस, तीसरा ऑप्शन है कजाकिस्तान, चौथा ऑप्शन है जापान। इसका तीसरा ऑप्शन कजाकिस्तान सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? पहला ऑप्शन है सुपीरियर झील, दूसरा ऑप्शन है कैस्पियन सागर, तीसरा ऑप्शन है बेकाल झील, चौथा ऑप्शन है मृत झील। इसका दूसरा ऑप्शन कैस्पियन सागर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? पहला ऑप्शन है फिनलैंड, दूसरा ऑप्शन है जर्मनी, तीसरा ऑप्शन है थाईलैंड, चौथा ऑप्शन है भारत। इसका पहला ऑप्शन फिनलैंड सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? पहला ऑप्शन है कनाडा, दूसरा ऑप्शन है नॉर्वे, तीसरा ऑप्शन है वेनेजुएला, चौथा ऑप्शन है इंग्लैंड। इसका तीसरा ऑप्शन वेनेजुएला सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? पहला ऑप्शन है अमेजन, दूसरा ऑप्शन है पराना, तीसरा ऑप्शन है कोरोनी, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका तीसरा ऑप्शन कोरोनी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, बोयोमा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? पहला ऑप्शन है अमेजन, दूसरा ऑप्शन है कांगो, तीसरा ऑप्शन है नील, चौथा ऑप्शन है जेर। इसका चौथा ऑप्शन जेर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? पहला ऑप्शन है 1905 ईस्वी, दूसरा ऑप्शन है अठारह ईस्वी, तीसरा ऑप्शन है अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी, चौथा ऑप्शन है अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी। इसका दूसरा ऑप्शन अठारह सौ चौवन ईस्वी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से मिलाती है? पहला ऑप्शन है सू, दूसरा ऑप्शन है पनामा, तीसरा ऑप्शन है कील, चौथा ऑप्शन है स्वेज। इसका तीसरा ऑप्शन कील सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, क्रा नहर निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? पहला ऑप्शन है फिनलैंड, दूसरा ऑप्शन है जर्मनी, तीसरा ऑप्शन है थाईलैंड, चौथा ऑप्शन है भारत। इसका तीसरा ऑप्शन थाईलैंड सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी जहाजरानी नहर है। पहला ऑप्शन है कील नहर, दूसरा ऑप्शन है सू नहर, तीसरा ऑप्शन स्वेज नहर, चौथा ऑप्शन है पनामा नहर। इसका तीसरा ऑप्शन स्वेज नहर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगी है? पहला ऑप्शन है कजाकिस्तान, दूसरा ऑप्शन है आर्मेनिया, तीसरा ऑप्शन है अजरबैजान, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका दूसरा ऑप्शन आर्मेनिया सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी एक झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? पहला ऑप्शन है मलावी, दूसरा ऑप्शन है चाड, तीसरा ऑप्शन है विक्टोरिया, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका तीसरा ऑप्शन विक्टोरिया सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वॉन झील किस देश में स्थित है? पहला ऑप्शन है चीन, दूसरा ऑप्शन है तुर्की, तीसरा ऑप्शन है इराक, चौथा ऑप्शन है फ्रांस। इसका दूसरा ऑप्शन तुर्की सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर की लंबाई कितनी है? पहला ऑप्शन है पैंसठ पॉइंट एक किलोमीटर, दूसरा ऑप्शन है एक सौ अड़सठ किलोमीटर, तीसरा ऑप्शन है एक सौ पैंसठ पॉइंट एक किलोमीटर, चौथा ऑप्शन है अट्ठानवे पॉइंट आठ किलोमीटर। इसका दूसरा ऑप्शन एक सौ अड़सठ किलोमीटर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुई? पहला ऑप्शन है अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, दूसरा ऑप्शन है अठारह सौ नब्बे ईस्वी, तीसरा ऑप्शन है अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी, चौथा ऑप्शन है अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी। इसका तीसरा ऑप्शन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन है अफ्रीका, दूसरा ऑप्शन है अंटार्कटिका, तीसरा ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, चौथा ऑप्शन है यूरोप। इसका दूसरा ऑप्शन है अंटार्कटिका सही उत्तर है। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर video पसंद आई हो तो video को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।